नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों जी हाँ, भारतीय खजाने का गोल्डन रन लगातार जारी है और भारत एक के बाद एक रिकॉर्ड ध्वस्त करता जा रहा है। आपको याद ही होगा कि भारत का विदेशी मुद्रा भंडार, यानी कि जिसे भारत का खजाना भी कहा जाता है, पिछले हफ्ते की एंडिंग पर 633 बिलियन डॉलर पर पहुंच चुका था और ये हमारे आज़ादी के बाद से आज तक का सर्वोच्चतम स्तर है। भारत आज तक कभी भी अपने खजाने को 630 बिलियन डॉलर तक नहीं पहुंचा पाया था। 603 तो आप छोड़ दीजिए, इसके आसपास भी नहीं था। हमारा विदेशी मुद्रा भंडार 300 से 400 बिलियन डॉलर के आसपास झूलता रहता था, लेकिन इस बार 633 बिलियन डॉलर पर पहुंच गया था। और आपको याद होगा कि पिछले हफ्ते भारत ने एक और रिकॉर्ड बनाया था कि एक ही हफ्ते में हमने करीबन साढ़े सोलह बिलियन डॉलर की छलांग लगाई थी। ये भी एक रिकॉर्ड था, एक हफ्ते में आज तक इतना खजाना हमारा कभी नहीं बढ़ा था। लेकिन आप सभी लोग जानकर हैरान होंगे कि भारत ने इस हफ्ते दोबारा फिर से एक और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस दे दी है। भारत का विदेशी मुद्रा भंडार आठ दशमलव आठ नौ पाँच बिलियन डॉलर बढ़कर अब छह सौ बयालीस दशमलव पाँच बिलियन डॉलर पहुंच चुका है। और रेफरेंस के लिए स्क्रीन पर मैं आपको आर्टिकल भी दिखा रहा हूं। और सबसे खास बात यह है कि सितंबर का महीना भारत के लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जा रहा है। इसी महीने में सिर्फ दो हफ्तों के अंदर भारत का विदेशी मुद्रा भंडार लगभग 26 बिलियन डॉलर बढ़ चुका है। और इससे यह भी अब कंफर्म हो चुका है कि भारत आने वाले कुछ महीनों के अंदर ही वन ट्रिलियन का आंकड़ा पार कर लेगा, अगर भारत यही रफ्तार बनाए रखता है तो। वैसे कई लोग मुझसे पूछते हैं जब भी मैं ऐसी वीडियो बनाता हूं कि जो ये बिलियन डॉलर्स हैं, अगर हम इन्हें भारतीय रुपए में कन्वर्ट करें तो कितना बैठता है। तो मैं आपको ये भी बता देता हूं, भारत का विदेशी मुद्रा भंडार आज की तारीख में है छह सौ तिरालीस बिलियन डॉलर पर। डॉलर का रेट आज की तारीख में है 73.5 रुपी पर डॉलर पर। इस हिसाब से अगर हम इसे कन्वर्ट करें तो भारतीय विदेशी मुद्रा भंडार भारतीय रुपए में बैठता है 48 लाख करोड़ रुपए। ये बहुत बड़ी रकम है। उदाहरण के लिए पाकिस्तान की जो टोटल अर्थव्यवस्था है वो 250 बिलियन के आसपास है। उसे अगर आप दुगना भी कर दे पूरे पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था को, तो उससे भी ज्यादा सिर्फ और सिर्फ भारत का खजाना ही है। सबसे अच्छी बात यह है कि ये ऐसे समय में बढ़ रहा है जब भारत लगातार तेजी से हमारे विदेशी मुद्रा भंडार को खर्च भी कर रहा है। क्यों कि कच्चे तेल की कीमतें इस समय आसमान छू रही है, ऐसे में उनकी पेमेंट डॉलर में करनी पड़ती है, तो हमारा बहुत सारा विदेशी मुद्रा भंडार तो सिर्फ इसमें ही खर्च हो जाता है कि हमें तेल इंपोर्ट करना पड़ता है। अगर पूरा भारत इलेक्ट्रिक वाहन इस्तेमाल करने लगे और हम तेल का इंपोर्ट बैन कर दें तो भारत बिलियंस ऑफ़ डॉलर्स बचा ले जाएगा हर साल। और इसलिए आपने देखा भी होगा कि भारत सरकार लगातार प्रयास कर रही है कि इलेक्ट्रिक वाहनों पर सब्सिडी दी जाए, छूट दी जाए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इलेक्ट्रिक वाहनों की तरफ़ आकर्षित हो। और हमारा जो इंपोर्ट बिल है, खासकर कि ऑयल इंपोर्ट बिल, वो आधे से भी कम हो जाए, क्योंकि इससे हमारी बहुत ज़्यादा बचत हो जाएगी। हालाँकि आपका इस सब पर क्या मानना है, कमेंट करके ज़रूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching video.